देखिए मैं तो यह कहूंगा कि यह बारत के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा कदम है यह इतना बड़ा कदम है कि बारत को जब इंडिपेंडेंस मिली थी एक न्याय मिला था फ्रीडम मिला था उससे में इसको कंपेर करूँगा ग्यारह दिनों से अपने वरत के जरिये एक तफस्वी की भाण मैं इसको करूँगा पाकिस्तान के साथ जो युद्ध हुए वो भी इससे बहुत चोटे है जो इंडियन कल्चर है यह इन चीजों को समझना होगा आपको लेकिन जो श्री प्रबु राम का एक एक्जाईल है एक पांसो साल का वनवात है उसका अंत हुआ है तो यह जो तब्दीलियां आ रही है यह बड़े मैसेव स्केल पे हैं मेरी एंटसिस्ट्री हिंदों से सिखों से मुसल्मान इंडिया इस नो मोर अन इंडिया था जो पहले था इंवेडर थे आये जुलम किया बहुत जुलम किया थोड़ा सा जुलम नहीं किया बहुत ज्यादा जुलम किया मैं अग्री कर दो मेरे वो हीरो नहीं है मैं पहले मैं क्रेक्शन कर दूँ मेरे हीरो नहीं है मेरी नजर में वो इंवेडर थे इस लैंड आज गाइडियन जो क बाइनित जोहां, यह हो थोड़ा सा जोलम नहीं की आ, बहुत जरुपुत करता है Mr. मेरे वो हेरो नहीं झांद करक्शन और नहीं है, इस मेरे आरजू मैं बड़ी एक और बात बताना चाहूंगा, मैंने अक्सर लोगों को नहीं बताई, मैं भारत बड़ी दफ़ा गया हूं, आज तक ताज मेल लीग है, मैं एक दफ़ा सरकारी डेलीगेशन के साथ गया था, सारा डेलीगेशन चला गया था बस में बैठके, मैंने नही आजर नहीं गया था, मुझे शाम को वो सारे अमेरिकन टेवल पर बैठे डिनर पर, उन्होंने पूछा कि बड़ी इनहुनी बात है, कि इतनी सेमथ वंडर ऑन दा प्लैनेट है, हम सब अमरीका से आके बस में बैठके तो आग रहा गये थे आज, आप नहीं गये, मैंने कहा इंडिया इतना वीक हो चुका था, ब्रिडिश का लूली बन गया था, और शहजादे का मजाग क्या था, कहते हैं उसने मोहबबत की निशानी बनाई, साथ ही उसी मोहबबत की चोटी बहन से शादी कर ली उसने, और उसकी पतने कितन भी यार, कितन भी बीवी थी उसके, व उसकी बेहन से शादी करना, जी बिलकुल भारत में राम मंदर का इफ्तदा कर दिया गया है, और इसी हवाले से पाकिस्तान में भी मुक्तलिब मकातबे फिकर की तरफ से, डिफरेंट किसं की उपीनियन जो है, वो सामने आई है, जाद अदर घमों गुस्से का इजार किया चाहूंगी, इसके उपर भी आजगाज़र अभाद के पाकिसार में तो वैसर हर वक्कित रहता है, रहन चाहिए, ज描कि वैसे जाहां इतनी लूट मार पड़ रहा हुना, वैसर गरीब गरीब यरीब त्रीन उता रहा है, हम यहां तो नहीं होना है, लेकिन आपने कभी जब आये टरकेश आये सारे और मैं मुझे कैलकुलेशन में I can be wrong वो उन्होंने हजारों मंदर तोड़ के मस्जदें बनाई थी लेकिन मैं यह बताना चाहता हूं कि कई मंदरों को तोड़ के मस्जदें बनाई गई थी और फिर इसको जजबात में लेके जाना चाहिए क्या व पहले म्यूजियम था आज वो मस्जद बन चुकी है अब क्रिस्चन है अगर वो आपके उपर बंदूकें और सारा कुछ अपने सिस्टम लेके चड़ दें आप तो एक घंटा नहीं निकाल सकते एक मिनिट निकाल सकते जितनी टेकनालोजी क्रिस्चन के पास है तो दूसरा यह देखना चाहिए खास कर बैब भैसीते एक पाकस्तानी सबसे पहले सोचना चाहिए मुझे तो इस बात का पता है कि मेरा बैंकरोंड क्या है मैं कभी यह दावा नहीं करता कि मैं अर्बों का रिष्टेदार हूँ या मैं मौलों का रिष्टेदार हूँ इस खिते सारे खिते का मजब हिंदू मजभ था सबकर लोग क्रिस्चन हुए हिंदू है से लोग सिख हुए मेरी एंटसिस्ट्री हिंदो से सिख हुए सिखों से मुसलमान देखिए मैं तो ये कहूंगा कि ये बारत के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा कदम है ये इतना बड़ा कदम है कि बारत को जब इंडिपेंडेंस मिली थी एक न्याय मिला था फ्रीडम मिला था उससे मैं इसको कंपेर करूँगा मैं इसको कंपेर करूँगा पाकिस्तान के साथ जो युद्ध हुए वो भी इससे बहुत चोटे हैं ये एक हिस्टोरिकल सिवलाइजेशनल विक्ट्री तो मैं नहीं कहूँगा लेकिन जो श्री प्रभू राम का एक एक्जाइल है एक 500 साल का वनवात है उसका अंत हुआ है तो मुझे लगता है कि लाखो हिंदूओं की श्रद्धा का ये मुद्ध रहा कई सालों तक और कई सालों से हिंदूओं को ऐसा भी लगा कि शायद ये दुनिया इसको बुला दे लीगल सिस्टम इसको बुला दे और जो पॉलिटिशन भी हैं इसको बुला दे और हमको न्य ज्याय मिले ही नहीं लेकिन कई सालों तक खुद हम कहते हैं क्यूंकि एक बारत के न्याय में न्याय पालिका में एक चीज होती है जिसे कहते हैं जूरिस्टिक परसन और श्री रामलला जो श्री राम है उन्होंने खुद जो है यह केस लड़ा है तो उनके है अब जो यह श्री राम जन्मभूमी मंदिर वहां पर बना है आयोध्या में यह बहुत बड़ा पिल्ग्रिमेट सेंटर बनेगा मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में बारत में यह सबसे बड़ा पिल्ग्रिमेट सेंटर बनेगा जिसमें लाखों श्रदालू आएंगे और यह एक पिल्ग्रिमेट सेंटर बनेगा जो आयोध्या की उत्तरप्रदेश की और बारत की एकॉनमी में भी बहुत ज्यादा मदद करेगा नरेंद्रा मोधी के दस सालों में इंडिया की रीबर्स जो हो चुकी हुई है और चीजें बिलकुल एक और जो पुलिटिकल डि इंडिया के अदर लोग कह रहे हैं कि भाई कई लोग इसको पसंद कर रहे हैं ओके गुड़ बट कहीं लोग कै रहे हैं कि नहीं इससे तक्सीम भी पैदा हो सकती है और अब जिसे मैंने आपको बताया है कि यह इंडिया का जो कल्चर है और जो Hindu culture है they are going to be the same and many people think नहीं यह different है लेकिन बहुत सारे लोगों को आप समझ लगेगी that they are going to make it one वो कहेंगे यह एक ही है